I gave you my heart.
Hello everyone, मैं हूँ रिया और स्वागत है आप सभी का मेरी YouTube channel fashion mantra with Riya में। तो आज के इस क्लास में हम सीखने वाले हैं ब्रासो फैब्रिक का टेक्सचर क्रिएट करना। यानी कि इमेज में आपको दिखने में समझ में आ ही रहा होगा कि जो हमारी ब्रासो फैब्रिक होती है वो ट्रांसपेरेंट होती है और उसके ऊपर जो है वर्क होता है डिफरेंट कलर के थ्रेड का, और ये एक एम्बोजिंग सा लुक भी जो है आपकी फैब्रिक पर क्रिएट करती है। सो चलिए बिना किसी देरी के हमारे इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मैं वीडियो के स्टार्टिंग में हमेशा आपको एक इमेज दिखाती हूँ कि मैं किस तरह के फैब्रिक का टेक्सचर जो है वो क्रिएट करने वाली हूँ आज की क्लास में। सो ये इमेज ऐड करने का एक ख़ास रीज़न होता है। वो रीज़न ये होता है कि आपको इलस्ट्रेशंस के साथ साथ आपको टेक्सटाइल की यानी जो हमारी फैब्रिक है उसकी भी नॉलेज जो है आप लोग को होती जाए कि किस फैब्रिक को हम किस नाम से बुलाते हैं और कौन सी फैब्रिक का कैसा टेक्सचर होता है, कैसा लुक होता है। तो इलस्ट्रेशंस के साथ ही साथ आपको फैब्रिक नॉलेज भी मैं इन क्लासेस में दे रही हूँ। सो, आप जो है अगर आप चाहें तो खुद का भी एक पर्सनल जो है पोर्टफोलियो बना सकते हैं। जब भी आप कपड़े खरीदते हैं तो थोड़ी सी उनकी कटिंग जो है वो बच जाती है, तो डिफरेंट डिफरेंट कटिंग्स को जैसा कि मैंने टेक्सटाइल के पोर्टफोलियो में आपको दिखाया ही है, तो उस तरह से आप इन सर्चेस को कलेक्ट करके अपना टेक्सटाइल पोर्टफोलियो भी तैयार कर सकते हैं। सो, हम जहाँ पर भी ये लुक यानी कि जो टेक्सचर है वो क्रिएट करने वाले हैं उस पर हम सबसे पहले पेंसिल से इस तरह से जो भी प्रिंट हम बनाना चाहते हैं, फ्लावर्स बनाना चाहते हैं, कोई कार्टून बना, जो भी आप बनाना चाहते हैं, या फिर आप इसमें राउंड शेप जो भी शेप ड्रॉ करना चाहते हैं वो आप ड्रॉ कर लेंगे। और उसके बाद ड्रॉ करने के बाद इसके ऊपर इस तरह से बेस कलर देंगे और ये कलर जो है वो आपका बहुत ही कलर का अमाउंट कम होगा इसमें और वाटर का अमाउंट जो है वो ज़्यादा होगा। सो आप इसको हॉरिजॉन्टली वर्टिकली चारों तरफ से जो है फिलिंग करके इसको जो है अच्छे से कंप्लीट करेंगे, क्योंकि हमारे जो पैचेस हैं वो हमें इस पर नहीं दिखने चाहिए। और आप इस पे एच बी पेंसिल का यूज़ बिल्कुल भी मत कीजिएगा, क्योंकि एच बी पेंसिल जो है वो कभी-कभी आपकी सीट को गंदा कर देती है। सो, इस तरह से जब हम इसका बेस जो है वो कंप्लीट कर लेंगे, सो इसको अच्छे से ड्राई होने देंगे। सो, कल की क्लास जब हमने ली थी एलिगेटर का प्रिंट, उसमें बताया था, तो एक स्टूडेंट ने बोला कि मैम हम थोड़ा सा वेट सीट पर आ, क्यों नहीं कर सकते हैं अप्लाई कलर्स को। सो, मुझे ये क्वेश्चन समझ में नहीं आया, लेकिन फिर भी अगर आप चाहते हैं तो मैं यहाँ पर आज आपको प्रैक्टिकली दिखा देती हूँ कि अगर आप वेट सीट पे कोई भी कलर अप्लाई करते हैं तो किस तरह से आपका इलस्ट्रेशंस जो है वो ख़राब हो जाएगा। सो, आप लोगों को ये नहीं करना है because ये स्टूडेंट का क्वेश्चन है। तो मैं यहाँ पर आपको वो करके दिखा दे रही हूँ। ये सीट जो है वो थोड़ी सी सूखी हुई है, यानी कि जैसा कि मैंने बोला था कि सीट को बहुत अच्छे से ड्राई होने देना चाहिए, तो यहाँ पर ये सीट सिर्फ ड्राई हुई है लेकिन बहुत अच्छे से ड्राई यहाँ पर ये नहीं हुई है। सो, जब भी हम इस पर एम्बोजिंग का लुक क्रिएट करेंगे या डिफरेंट काइंड का, सो इस पर हमें जेल पेन का यूज़ करना है। और यहाँ पर देखिए अगर आपकी सीट जो है वो गीली होती है, वेट होती है, तो उससे किस तरह से साइड पर इस तरह से आप देख सकते हैं कलर जो है वो फैलने लगता है। सो यही आपके इलस्ट्रेशन को जो है वो गंदा कर देता है, ख़राब कर देता है। यही मैं आपको समझाने की कोशिश करती हूँ कि आपके लिए सीट का ड्राई होना कितना इम्पोर्टेंट है। सो, इसी तरह से आपको जो है वो फिलिंग कर लेनी है। आपको अपने पूरे जो भी पैटर्न है उस पर आप डिफरेंट डिफरेंट काइंड के कलर्स यूज़ कर सकते हैं, आप मल्टी कलर यूज़ कर सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है आप किस तरह का पैटर्न जो है वो क्रिएट करना चाहते हैं। सो, आप देख सकते हैं ये सीट जो है वो बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं हुई है और इसमें कलर जो है वो किस तरह से साइड से फैलने लगा है और ये आपके इलस्ट्रेशंस को भी एकदम गंदा कर देगा। सो, इसीलिए आपकी सीट का बहुत अच्छे से ड्राई होना बहुत इम्पॉर्टेंट होता है। और अगर आपकी सीट जो है वो नेचुरली ड्राई होती है तो वो ज़्यादा अच्छा रहता है। अगर आप इसको इस तरह से किसी भी तरीके से या फिर आप टिश्यू पेपर से पोंछते हैं या फिर कोई भी तरीका अपनाते हैं तो उससे आपकी सीट जो है वो ख़राब हो जाती है और आपका इलस्ट्रेशंस भी बिगड़ जाता है। सो, मैं इसीलिए आप सभी को सजेस्ट करती हूँ कि कभी भी वेट सीट पे जो है प्रिंट जो है नहीं क्रिएट करें आप। सो, यहाँ पर आपको फिनिशिंग देखकर समझ में आ ही रहा होगा। अब ये बताइए अभी तक मैंने जितने भी इलस्ट्रेशंस बताए हैं उनमें और इसमें कितना ज़्यादा फ़र्क है। सो, ये गलती आप बिल्कुल भी मत कीजिएगा। आपकी गलती बताने की <laughs> वजह से मैंने अपना ये पैटर्न ख़राब किया है। सो प्लीज़ इस बात को आप लोग ध्यान रखें, बहुत ही अच्छे से इलस्ट्रेशंस करें, बहुत ही पेशेंस के साथ इलस्ट्रेशंस करें। और चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर हिट कर लीजिए ताकि मेरे हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको और आप मेरा हर नया वीडियो देख सकें सबसे पहले। सो, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए take care, bye bye. Do not forget like, share, subscribe and comment. Thanks for watching.